नमस्कार प्यारे सम्मानित किसान भाइयों, आप देख रहे हैं विजय किसान और मैं आपका host doctor Nikunj Kumar Vijay। आप सभी का स्वागत है और सर्वप्रथम आप सभी को श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर्व की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज जो ये सामने आप प्लॉट देख पा रहे हैं, श्री आशीष सैनी जी, लक्सर हरिद्वार, उनका प्लॉट है। काफ़ी जागरूक और युवा किसान हैं और अपना यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं जो आशीष सैनी हरिद्वार के नाम से है। तो किसान भाइयों, ये जो अभी आप सामने प्लॉट देख पा रहे हैं, इसमें पंद्रह जीरो तेईस वैरायटी की गन्ना बुआई की गई है, जो 6 अगस्त 2021 को इसमें गन्ना बुआई की गई है। और गैप फिलिंग के लिए जो नर्सरी इसमें तैयार की गई है वो 7 अगस्त 2021 को की गई है। और जो इसमें उड़द की बुआई की गई है, वैरायटी रखी गई है इसमें पंत उड़द थर्टी वन, पंत उड़द इकतीस, तो उसकी बुआई 10 अगस्त को की गई है। तो अभी आप सामने प्लॉट देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा जमाव है, लगभग 90% तक जमाव खेत में आया है। और जो ये नर्सरी आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, इसमें लगभग सेवन नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट, सतानवे अठानवे परसेंट जर्मिनेशन आ गया है। तो जो किसान भाई नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए। तो किसान भाइयों, अब बात कर लेते हैं कि जो मानसूनी असोजी शरदकालीन या जिसे आप ऑटम प्लांटिंग बोल सकते हैं, तो इस सब गन्ना जब आप बुआई करने जा रहे हैं तो आप क्या-क्या सावधानियां बरत सकते हैं जिससे आपके गन्ने का एक उत्पादन भी बम्पर हो और साथ ही जो फसल की हेल्थ है वो भी अच्छी रहे और कम से कम कीट और रोगों का प्रकोप फसल पर हो। तो उसके लिए हम क्या कुछ सावधानियां बरत सकते हैं बुआई के टाइम से ही। तो खेत की तैयारी, कंपोस्ट वगैरह वो तो सब कॉमन प्रैक्टिस में है ही, तो सब करते हैं। तो अभी हम बात करेंगे जो बीज के चयन से। सबसे पहला जो मुख्य बिंदु है वो बीज का चयन है। और बीज का चयन अगर आपने सही से कर लिया तो 50% सफल फसल का उत्पादन आपने ले लिया शुरू के दिन से ही। जिस दिन आपने बीज का चयन सही कर लिया उसी दिन आपने पचास प्रतिशत फसल आपकी सफलतापूर्वक हो गई। ये आप मन में बैठा लीजिए बात को। तो मैं बिल्कुल स्पष्ट रूप से आपको यहाँ पर बात करूँगा। तो जो हमें बीज लेना है गन्ने का, सबसे पहले तो हमें उस खेत से बीज लेना है जहाँ पर आ, किसी पेस्ट, इंसेक्ट या फंगस का इन्फेक्शन ना रहा हो या फिर बहुत कम हो।
आ, मैं फिर आपको दोहरा रहा हूँ कि या तो उसमें किसी भी तरह का इंसेक्ट पेस्ट या फंगस का इन्फेक्शन ना रहा हो या बहुत कम हो। और जो गन्ना आप स्पेशल बीज के लिए कटाई करा रहे हैं उसमें तो कम से कम सिम्टम्स आपको किसी रोग इंसेक्ट पेस्ट के ना दिखाई दे रहे हों। तो सबसे पहला आ गया आपका बीज का चयन। दूसरा इसमें आ जाता है कि बीज के चयन में कि आपको आठ से दस महीने पुराना बीज आपको लेना है। दस महीने से अधिक पुराना बीज कोशिश करिए कि आप उसे अवॉइड करें। आप दस महीने से पुराना बीज ना लें और आठ महीने से आठ महीने की जो कम उम्र का बीज है उसे आप ना लें। तो ये एक सावधानी आपको बरतनी है। दूसरा, जो जैसा आप अभी मानसूनी असोजी या ये ऑटम प्लांटिंग में जब आप बुआई करेंगे तो जो ऊपर की जो सही से विकसित नहीं हुई आँखें, ऊपर की आँखें, उन्हें आप चार पाँच आँखों को छोड़ दीजिए। और जो नीचे की जहाँ पे वो सेकेंडरी रूट्स आ गई हैं, द्वितीयक जड़ें जिन्हें बोलते हैं, वो आ गई हैं, तो वहाँ तक कि आप वो दो चार पोरियाँ जितनी भी हैं तो उन्हें आप हटा दीजिए। तो वो बीज का जो स्वस्थ करना है वो आप लीजिए। और गन्ना कटाई करते समय ये ध्यान रखिए कि आप कटर का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर है, मतलब आप शार्प कट लगाएँ जो राउंड में होगा, सीधा सीधा कट। तो वो जब आप लगाएँगे तो उससे क्या होगा कि जो बीज की यानी कि जो हमारा गन्ने का टुकड़ा है उसके गलने सड़ने की जो संभावना है वो बहुत कम हो जाती है। तो अब बात कर लेते हैं कि कितनी आँख का टुकड़ा आपको बुआई करनी चाहिए। तो देखिए, अगर आप नए हैं, अगर आप पहली बार दूरवर्ती विधि से गन्ना बुआई कर रहे हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट है कि आप दो बड़ का टुकड़ा लें, दो आँख वाला टुकड़ा लें। और जो किसान भाई पहले से करते आ रहे हैं वो एक आँख का टुकड़ा लें, या फिर जिन किसान भाइयों को मदर सूट तोड़ना है ज़्यादा टिलरिंग लेने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा फुटाव हो, उसके लिए अगर आपको मदर सूट तोड़ना है तो आप उसके लिए एक आँख वाले टुकड़े को प्रेफर करें। और एक आँख वाला टुकड़ा आप छः इंच से लेकर के नौ इंच, जो इस प्लॉट में भी, जो अभी आप सामने प्लॉट देख पा रहे हैं, इसमें भी वही है कि छः से नौ इंच के गैप पर वो एक आँख का टुकड़ा इसमें लगाया गया है। तो कम से कम इतना गैप दें, छः से नौ इंच का गैप आप कम से कम एक आँख के टुकड़े में, यानी कि आँख से आँख का या टुकड़े से टुकड़े का गैप इतना ज़रूर रखें। तो ये बात हो गई आपके सीड की। अब बात करेंगे सीड ट्रीटमेंट की। तो सीड ट्रेंट सीड ट्रीटमेंट या बीज उपचार आप कह सकते हैं। तो बीज उपचार भी गन्ने की सफलतम और अधिक उत्पादन लेने के लिए बहुत ही मुख्य एक रोल प्ले करता है। तो इसके लिए आप एमिसान मरकरी क्लोराइड जो एक फंजी फंजीसाइड आता है, मतलब एक सीड ट्रीटमेंट के लिए, तो आप उसे ले सकते हैं। और साथ ही कई सारे बड डोरमेंसी ब्रेकर आते हैं मार्केट में, जो हमारी आँख है वो सुसुप्तावस्था में चली गई है, तो उसकी वो सुसुप्तावस्था को, डोरमेंसी को तोड़ने के लिए कई सारे प्रोडक्ट उपलब्ध हैं। जैसे एक प्रोडक्ट बडेक्स है जो मार्केट में उपलब्ध है, तो आप उस तरह के प्रोडक्ट का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। उससे क्या होगा कि आपका जल्दी और बेहतर जमाव आपके खेत में आपको मिलेगा। तीसरा आ जाता है आपका फर्टिलाइज़र्स। तो जो फर्टिलाइज़र्स हैं आपके, तो उनमें आप जैसे डीएपी है तो डीएपी को आप अगर बुआई के समय पर अवॉइड करें तो ज़्यादा बेहतर है, तो उसकी जगह आप सिंगल सुपर फास्फेट 60 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। एमओपी आप 30 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। और जो बेंटोनाइट सल्फ़र है आपका, डब्ल्यू डी जी या डब्ल्यू पी सल्फ़र नहीं, बेंटोनाइट सल्फ़र, वो आप 20 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। साथ ही आप कोई भी एक माइक्रोराइजल जिसमें एंडो और एक्टो दोनों माइक्रोराइजा हों तो बेहतर है, तो कोई भी एक माइक्रोराइजल जो पीजीआर मार्केट में उपलब्ध हैं वो एक ले सकते हैं 8 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। और साथ ही आप 500 ग्राम थायामेथॉक्सोम जो एक कीटनाशक है और जो रस चूसक कीट कीट हैं और दीमक वगैरह है, वाइट ग्रब है, इन सब पे वो, और अर्ली सूट बोरर के लिए भी वो काफ़ी इफेक्टिव है, तो आप थायामेथॉक्सोम 500 ग्राम लें। और एक फंजीसाइड जिसमें आप कार्बनडाजिम मैंकोजेब ले सकते हैं जो मार्केट में कई नामों से उपलब्ध है और उसे आप ले सकते हैं। और और अगर आप माइक्रोराइजल पीजीआर आपके पास उपलब्ध नहीं है या आपको मार्केट में नहीं मिल रहा है, तो आप नेचुरल ह्यूमिक एसिड जो तीन परसेंट चार परसेंट में उपलब्ध है मार्केट में वो ले सकते हैं। मतलब आपको पोटेशियम ह्यूमेट जो नब्बे परसेंट अस्सी परसेंट या पचानवे परसेंट में उपलब्ध है ह्यूमिक एसिड, वो नहीं लेना है, आपको नेचुरल ह्यूमिक एसिड लेना है जो कई नाम कई नामों से कई कंपनीज के, ब्रांडेड कंपनीज के भी मार्केट में उपलब्ध हैं। मैं नाम यहाँ पर नहीं बताऊँगा, फिर कल आप ही लोग ये कहेंगे कि भाई ये पेड प्रमोशन कर रहे हैं, तो वो बिजनेस एथिक्स के भी ख़िलाफ़ है। तो आप अपनी जो आपकी पसंदीदा कंपनी है या जो आपके भरोसे के डीलर हैं, आप उनसे संपर्क कर सकते हैं और वो आपको वो उपलब्ध करा सकते हैं। दूसरा आ जाता है कि जो आपको गैप फिलिंग के लिए नर्सरी, जो मैंने अभी पीछे भी बताया कि इन्होंने नर्सरी लगाई, तो आप गैप फिलिंग के लिए नर्सरी भी ज़रूर लगा दें और 30 दिन के अंदर अंदर, यानी कि 30 दिन के अंदर अंदर आप गैप फिलिंग कर दें। आप ज़्यादा इंतज़ार ना करें। अगर आपका 30 दिन का समय हो गया है और वहाँ पर जमाव नहीं है तो आप उसकी जगह दूसरा प्लांट वहाँ पर ट्रांसप्लांट कर दें। तो अब बात आ जाती है कि जो अंतर्वर्ती फसल आप लेना चाह रहे हैं तो जैसा अभी आप उसमें सरसों लेंगे आने वाले समय में तो कोशिश करें कि आप पीली सरसों का चयन करें और कम फैलाव वाली, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, तो कम फैलाव वाली पीली सरसों का आप चयन करें। उससे क्या होगा कि जो एक क्राइटेरिया है कि आपका जीरो से साठ दिन तक खेत में गन्ने को स्पेस वाइज कोई कंपटीशन नहीं होना चाहिए अगर आपको बेहतर गन्ने का उत्पादन और बेहतर टिलर्स आपको लेने हैं तो उस दिशा में आप कम फैलाव वाली पीली सरसों का इस्तेमाल करें। तो किसान भाइयों, आपको ये जो हमने कंटेंट दिया, ये वीडियो आपको कैसी लगी आप प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। कुछ आगे के पॉइंट हैं जिन्हें हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाती। तो किसान भाइयों, आपकी क्रियाएं, प्रतिक्रियाएं और सुझाव आमंत्रित हैं, आप अपने सुझाव हमें देते रहिए। धन्यवाद, नमस्कार।